Hello guys, welcome to the online platform. और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे वीडियोस आप तक बहुत ही आसानी से पहुंच जाएंगे, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जैसे ही मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूंगा। यहाँ पर मैं ENERGY CONSERVATION का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ। वो टॉपिक है COOLING TOWER। तो यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो लोग हिंदी में समझना चाहते हैं उनके लिए मैं बता दूं कि भले ही इसमें मैंने इंग्लिश लैंग्वेज का इस्तेमाल किया हुआ है, लेकिन मैंने प्योरली हिंदी में समझाया हुआ है। और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको आसानी से चीज़ें समझ में आए। एक एक मैंने बेसिक डेफिनेशन अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके सामने दिख रहा होगा आपको, COOLING TOWER, है ना। COOLING TOWER आप लोगों ने कभी आ, सुना भी होगा। COOLING TOWER का काम क्या होता है? COOLING TOWER में हम लोग बेसिकली करते क्या हैं? COOLING TOWER में एक प्रोसेस होता है, जो प्रिंसिपल हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इवेपोरेशन। इवेपोरेशन ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार-बार इस्तेमाल होगा अभी जब मैं स्टार्ट करूंगा टॉपिक को, इवेपोरेशन, ठीक है। तो इवेपोरेशन होता क्या है? क्या ये नेचुरली होता है? जी हाँ, नेचुरल हमारे चारों तरफ जो जहाँ कहीं भी पानी होगा वहाँ पर इवेपोरेशन या कोई भी लिक्विड फॉर्म में कोई चीज़ होगी तो उसमें इवेपोरेशन होगा। कैसे इवेपोरेशन होता है मैं बहुत ही बेसिक एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। ये देखिएगा, ये आपके सामने मैंने एक पानी का यहाँ पर ग्लास रखा हुआ है, ठीक है। ये पानी का ग्लास है, ठीक है। पानी के गिलास में नॉर्मल सी बात है, जब पानी होगा तो पानी में कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक है। अब होगा क्या कि अगर इस पानी की ये जो सरफेस है, ये पानी की ये सरफेस है, इस सरफेस में अगर थोड़ा सा भी टेम्परेचर, बाहर का जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो अगर ज़्यादा हुआ तो उसकी वजह से क्या होगा कि इसमें कुछ जो पानी के पार्टिकल्स हैं वो बाहर की तरफ निकलने लगेंगे, ठीक है। अब नॉर्मल सी बात है, जो पानी के पार्टिकल्स बाहर निकल रहे हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और जो पानी के अंदर है उनकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है, जब अंदर वाले पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी तो पानी में कौन सा इफेक्ट आ जाएगा, कूलिंग इफेक्ट आ जाएगा।
ठीक है, इसी प्रिंसिपल का हम लोग इस्तेमाल करेंगे COOLING TOWER में। ठीक है, किस तरह से हम लोग इस्तेमाल करेंगे अभी यहाँ पर बताते हैं। COOLING TOWER बेसिकली होता क्या है? COOLING TOWER is a enclosed tower like structure through which atmospheric air circulate and by direct contact cool large quantity of warm water. तो पूरे जब जितना भी मैं COOLING TOWER आपको पढ़ाऊँगा उसमें आपको तीन चीज़ें बिल्कुल कॉमन होंगी। एक तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी वार्म वाटर की, यानी कि गर्म पानी की। दूसरी रिक्वायरमेंट यहाँ पर जो होगी, दूसरी रिक्वायरमेंट वो होगी एयर की, एयर कांटेक्ट के लिए। ठीक है, और जो तीसरी रिक्वायरमेंट यहाँ पर होगी वो होगी, वो रिक्वायरमेंट नहीं है, वो एक प्रिंसिपल है, इवेपोरेशन का प्रिंसिपल आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इवेपोरेशन अभी मैं थोड़ी देर बाद पहले बताया था कि कूलिंग इफेक्ट आ जाता है अगर पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी कम हो जाती है तो। ठीक है, पीछे मैंने एक्सप्लेन किया हुआ था। तो ये तीन चीज़ें आपको हर जगह COOLING TOWER जितना भी मैं पढ़ाऊँगा वो हर जगह आपको यही तीन चीज़ें बेसिकली आपको देखने को मिलेंगी। तो COOLING TOWER में क्या है? COOLING TOWER एक तरह का इनक्लोज टावर होता है। COOLING TOWER एक इनक्लोज टावर होता है जिसमें कि एटमॉस्फेरिक एयर सर्कुलेट करती है। मतलब COOLING TOWER के अंदर हम कुछ ऐसा कर देते हैं जिसमें एयर पास होने का कुछ ना कुछ हम उसमें, अ, रास्ता दे देते हैं। ठीक है, वो रास्ता कैसे देते हैं अभी मैं थोड़ी देर बाद एक्सप्लेन करूंगा। और इसमें जो फ्लो करवाते हैं वो कौन सा वाटर फ्लो करवाते हैं? वार्म वाटर फ्लो करवाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर, अ, देख लीजिए, ये कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको मैंने सर्कुलेट कर दिया है कि COOLING TOWER क्या है, एक इनक्लोज टावर है जिसमें कि एटमॉस्फेरिक एयर क्या होती है, सर्कुलेट होती है, और इसमें जो रिक्वायरमेंट होती है बेसिकली वो कौन से वाटर की होती है, वार्म वाटर की होती है। ये बिल्कुल बेसिक चीज़ है। अब COOLING TOWER को अगर मैं क्लासीफाई करूंगा तो COOLING TOWER दो तरह के होंगे, एक होगा नेचुरल ड्राफ्ट और एक होगा मैकेनिकल ड्राफ्ट। ठीक है, तो यहाँ पर नेचुरल ड्राफ्ट और मैकेनिकल ड्राफ्ट में क्या अंतर है? अब यहाँ पर देखिए वर्ड है नेचुरल। ठीक है, नेचुरल का मतलब ये होता है यहाँ पर जो हमको बाहर से जो एयर मिल रही है, ठीक है, उसको अगर हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो उसको बोलेंगे नेचुरल ड्राफ्ट। और अगर हम एयर को किसी फ़ैन के थ्रू, किसी भी फ़ैन के थ्रू अगर हम फोर्स करेंगे तो उसको हम लोग बोलेंगे मैकेनिकल ड्राफ्ट COOLING TOWER। और एक चीज़ मैं और बता दूं, जितने भी टाइप के मैं COOLING TOWER आपको बताऊंगा वो सारे के सारे सेम वर्किंग प्रिंसिपल पर डिपेंड करते हैं, बस उसमें थोड़ा सा माइन्यूट सा छोटा मोटा डिफरेंस होगा, लेकिन वर्किंग प्रिंसिपल जो होगा वो क्या होगा, सेम होगा। आगे बढ़ते हैं, नेचुरल ड्राफ्ट। ए, सबसे पहले मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ किसी भी टाइप के COOLING TOWER का। ये एक नेचुरल ड्राफ्ट COOLING TOWER है। COOLING TOWER में बेसिकली होता क्या है, आप प्रिंसिपल समझिए। देखिएगा, यहाँ से हॉट वाटर क्या हो रहा है, एंटर कर रहा है, हॉट वाटर एंटर कर रहा है, और हॉट वाटर नीचे की तरफ हम क्या करते हैं, गिराते हैं।
इस जो इनक्लोज चैम्बर दिख रहा है, इसमें हॉट वाटर हम क्या करते हैं, नीचे की तरफ गिराते हैं। लेकिन नीचे की तरफ हम जो पानी गिराते हैं वो किसके थ्रू गिराते हैं, नोज़ल के थ्रू गिराते हैं। नोज़ल क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा पानी, जब आप लोग, आप लोगों ने फव्वारा देखा होगा, फाउंटेन, तो फाउंटेन में जब पानी गिरता है तो इस तरह का ये फाउंटेन बना होता है और इसमें इस तरह के छोटे-छोटे यहाँ पर होल होते हैं, ठीक है। उन होल के थ्रू जो होता है पानी गिरता है तो पानी की जो धार हो जाती है वो काफ़ी पतली हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम कुछ इसी तरह से करते हैं। यहाँ पर हम हॉट वाटर तो अंदर की तरफ ले जाते हैं और यहाँ पर लगे होते हैं नोज़ल्स लगे होते हैं, इस जगह पर लगे होते हैं नोज़ल्स, ठीक है। इन नोज़ल्स के थ्रू हम यहाँ पर ये देखिएगा, डायग्राम में दिख रहा है कि पानी की जो है काफ़ी महीन धार इस तरह से दिख रही है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर पानी इस तरह से यहाँ पर गिर रहा है। किसके थ्रू गिराते हैं, नोज़ल के थ्रू गिराते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर वार्म वाटर आ गया, यहाँ पर वार्म वाटर को हम इस इनक्लोज चैम्बर में अंदर की तरफ गिराते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, एयर को पास करने के लिए हम यहाँ पर रास्ता देते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये बना हुआ है, एयर को पास करने के लिए रास्ता देते हैं। अभी मैंने पीछे बताया था कि जब भी कभी वार्म वाटर और एयर इनका आपस में कांटेक्ट होगा तो जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, ईवेपोरेशन का प्रोसेस होता है। ईवेपोरेशन के प्रोसेस में क्या होता है, ये जो पानी गिर रहा है, ठीक है, ये जो पानी गिर रहा है इसमें कौन सा इफेक्ट आ जाता है, कूलिंग इफेक्ट आ जाता है, कूलिंग इफेक्ट, ठीक है। और ये जो कूलिंग वाटर होता है वो हमको यहाँ पर इसको कूलिंग बेसिन जो बिल्कुल बेस पे बना हुआ है, कूलिंग बेसिन से हम क्या कर लेते हैं, बाहर कर लेते हैं, आउट कर लेते हैं। ये किसी भी टाइप के COOLING TOWER का एक बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल है, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, सबसे पहले यहाँ पर वार्म वाटर होगा, ठीक है। वार्म वाटर को हम लोग नीचे की तरफ गिराएंगे इस तरह से, किसके थ्रू, नोज़ल के थ्रू गिराएंगे। नोज़ल के थ्रू जब हम गिराएंगे और उसके बाद इसमें पास कराएंगे एयर को, तो जब एयर को पास कराएंगे तो यहाँ पर ईवेपोरेशन प्रोसेस होगा। ईवेपोरेशन प्रोसेस में यहाँ पर हॉट वाटर जो यहाँ पर नीचे गिर रहा है उसमें कूलिंग इफेक्ट आएगा और इस कूलिंग वाटर को हम लोग बाहर की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। तो वही चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो बस केवल अंतर इतना है कि ये जो COOLING TOWER हैं दो तरह के हैं, नेचुरल और मैकेनिकल। नेचुरल वाले में हम एयर जो हमारी नेचुरल अवेलेबल है उसको हम लोग यूज़ करेंगे और मैकेनिकल वाले में हम क्या लगा देंगे, फ़ैन लगा देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले नेचुरल वाले की बात करते हैं हम लोग। नेचुरल, नेचुरल ड्राफ्ट वाले में पहला पॉइंट जो लिखा हुआ है कि it should, सबसे पहले तो ये है कि it should be located on roof of the building. जो आपकी बिल्डिंग का सबसे टॉप है वहाँ पर लोकेट किया जाता है, where free movement of air is available. Normal सी बात है, जब आप टॉप पर इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पर एयर का फ्री मूवमेंट अवेलेबल होगा। Warm water from the condenser is pumped up to top of the tower where it is sprayed down through nozzle. ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, स्प्रेड डाउन थ्रू नोजल। जो भी वार्म वाटर होता है उसको हम नीचे की तरफ गिराते हैं, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, और उसको किसकी हेल्प से, नोजल की हेल्प से हम लोग स्प्रे करते हैं नीचे की तरफ, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पर एटमॉस्फेरिक एयर जो होती है, अभी मैंने डायग्राम में दिखाया था, उसको अंदर की तरफ क्या कराते हैं, सर्कुलेट कराते हैं। और उसके बाद जो प्रोसेस होता है वो कौन सा होता है, इवेपोरेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है। और जिसकी वजह से जो भी वाटर होता है उसमें कौन सा इफेक्ट आ जाता है, कूलिंग इफेक्ट आ जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो कूल वाटर होता है is collected at the bottom और इसको रेगुलेटेड थ्रू कंडेंसर के थ्रू हम क्या करते हैं, इसको बाहर की तरफ ले जाते हैं वर्किंग फ्लूइड के संग, ठीक है। तो ये हो गया आपका नेचुरल ड्राफ्ट। अब बात करते हैं मैकेनिकल ड्राफ्ट की। मैकेनिकल ड्राफ्ट में दो तरह के ड्राफ्ट होते हैं, एक फोर्स ड्राफ्ट होता है और एक क्या होता है, इंड्यूस ड्राफ्ट होता है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, दोनों का वर्किंग जो प्रिंसिपल होगा वो बिल्कुल सेम होगा, बस केवल एक छोटा सा डिफरेंस होगा। वो डिफरेंस क्या है अभी मैं थोड़ी देर में बता रहा हूँ। यहाँ पर मैं डायग्राम दिखा दे रहा हूँ। फोर्स ड्राफ्ट में जो आपका फ़ैन लगा हुआ है यहाँ पर, फ़ैन नॉर्मल सी बात है, जब यहाँ पर हम फ़ैन लगाएंगे तो फ़ैन क्या करेगा, एयर को अंदर की तरफ खींचेगा। आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? नेचुरल ड्राफ्ट में जो हम एयर अंदर की तरफ ले जा रहे थे वो नेचुरली अवेलेबल थी, वहाँ पर कोई भी फ़ैन नहीं लगा हुआ था। लेकिन जो फोर्स ड्राफ्ट है या मैकेनिकल ड्राफ्ट है, मैकेनिकल ड्राफ्ट में जो एयर हम अंदर ले जा रहे हैं वो किसके थ्रू ले जा रहे हैं, फ़ैन के थ्रू ले जा रहे हैं। अब यहाँ पर जो मैंने अभी बताया, मैकेनिकल ड्राफ्ट भी दो तरह का होगा, एक फोर्स ड्राफ्ट होगा और एक क्या होगा, इंड्यूस ड्राफ्ट। दोनों में ही क्या लगा होगा, फ़ैन लगा होगा। इसमें भी फ़ैन लगा होगा और इसमें भी क्या लगा होगा, फ़ैन। लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है, वो डिफरेंस ये है कि जो आपका फोर्स ड्राफ्ट होगा उसमें जो फ़ैन लगा होगा वो बॉटम में लगा होगा। कहाँ लगा होगा, बॉटम में, ठीक है, जो कि एयर को अंदर की तरफ खींचेगा। और जबकि इंड्यूस्ड ड्राफ्ट जो होगा, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट में जो फ़ैन लगा होगा वो ऊपर की तरफ लगा होगा। और ये देखिएगा, ये फ़ैन जो है वो ये कहाँ पर लगा हुआ है, टॉप पर लगा हुआ है। बस केवल इतना डिफरेंस होता है इंड्यूस्ड ड्राफ्ट और मैकेनिकल ड्राफ्ट में, ठीक है। तो बाकी वर्किंग प्रिंसिपल देखिएगा सेम है दोनों के। फोर्स ड्राफ्ट की अगर हम बात करेंगे तो Fan force through air through the tower मतलब कहने का ये है, पहले क्या था नेचुरल वाले में एयर ऑटोमेटिकली अंदर जा रही थी, यहाँ पर हम फ़ैन के थ्रू एयर को क्या करते हैं, फोर्स करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद वही वाला प्रिंसिपल है, वार्म वाटर हम लोग ले लेते हैं, स्प्रे करते हैं, किसके थ्रू करते हैं, यहाँ पर नोज़ल के थ्रू स्प्रे करवाते हैं, और वार्म वाटर जो होता है वो कूल हो जाता है, किस प्रोसेस के थ्रू, ईवेपोरेशन प्रोसेस के थ्रू होता है, ठीक है। और यही सेम वर्किंग प्रिंसिपल होता है इंड्यूस्ड ड्राफ्ट COOLING TOWER में, बस केवल इसमें अंतर सिर्फ इतना होता है कि जो फ़ैन हम लोग लगाते हैं वो कहाँ पर लगाते हैं, टॉप पर लगाते हैं। यहाँ पर जो फ़ैन लगा होता है फोर्स ड्राफ्ट में, वो फ़ैन लगा होता है बॉटम में लगा होता है, ठीक है। और जबकि इंड्यूस्ड ड्राफ्ट में जो फ़ैन लगा होता है वो कहाँ पर लगा होता है, टॉप पर लगा होता है। ये दोनों में सिर्फ एक छोटा सा डिफरेंस है, बाकी वर्किंग प्रिंसिपल दोनों के सेम है। अब ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि tips for the energy saving in the COOLING TOWER। COOLING TOWER में किस तरह से हम एनर्जी एनर्जी बचा सकते हैं। तो सबसे पहला तो ये है follow manufacturer clearance around the COOLING TOWERS and modify और relocate structure that interfere with air intake. मतलब कहने का ये है कि आप जहाँ पर एयर अवेलेबल है और जो भी मैन्युफैक्चरर आपको बता रहा है, जो भी गाइडलाइंस दे रहा है कि किस जगह पर आपको इंस्टॉल करना है COOLING TOWER को, उसको आप मॉडिफाई या फिर रीलोकेट कर लीजिए, ठीक है। और मैन्युफैक्चरर की जो क्लियरेंस, क्लियरेंस का मतलब ये होता है कि कितनी हाइट पर किस तरह से लगाना है, तो आप उसको पूरी तरह से फॉलो करिए। फिर उसके बाद दूसरा है ऑप्टि, दूसरा इसमें है optimise COOLING TOWER blade according to the season और लोड। मतलब कहने का ये है कि जो भी आपके COOLING TOWER, नॉर्मल सी बात है, जो फ़ैन होगा उसमें ब्लेड्स होंगे, तो वो सीज़न और लोड के अकॉर्डिंग जो भी आपके ब्लेड्स हैं उसको आप ऑप्टिमाइज़ कर लीजिए। ऑप्टिमाइजेशन का मतलब ये होता है जो आपको बेस्ट रिजल्ट दे, ठीक है। फिर उसके बाद करेक्ट, फिर उसके बाद थर्ड है correct uneven fan blade. Fan क्या है, अगर चलते चलते अनइवन हो गया, मतलब कोई ब्लेड छोटा हो गया कोई बड़ा हो गया है, तो उसके वो अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लीजिए। Install new nozzle to obtain more uniform water pattern, ठीक है। टाइम टू टाइम आप नोजल को चेंज करते रहिए ताकि आपको यूनिफॉर्म वाटर पैटर्न मिलता रहे। Cover hot water basin to minimise the algae growth. जो भी आपके हॉट वाटर बेसिन हैं जहाँ पर हॉट वाटर आपने कलेक्ट करके रखा हुआ है वहाँ पर एल्गी ग्रोथ ना हो, जिस उसको कवर करके रखिए। फिर उसके बाद अगला है इसमें restrict flow through the large load, मतलब बहुत ज़्यादा अचानक से लोड का इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट को अवॉइड करिए।
Monitor L by G ratio. L by G ratio का मतलब क्या होता है? एल का मतलब यहाँ पर लिक्विड है और जी का मतलब जो है वो गैस है। एक्चुअली में होता क्या है, इवेपोरेशन जो प्रोसेस होता है उसमें जो अभी मैंने पहले डायग्राम जो आपको दिखाया था इवेपोरेशन प्रोसेस का, इवेपोरेशन में क्या हो रहा था कि यहाँ पर लिक्विड था और लिक्विड के पार्टिकल जब बाहर जा रहे थे तो वो गैस में कन्वर्ट हो जा रहे थे। तो यही एल बाई जी रेशियो होता है कि जो भी चीज़ लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रही है तो वो भी मेंटेन करना होता है, तो वो आपको मॉनिटर करना होता है कि लिक्विड टू गैस रेशियो कितना चल रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद अगला है consider C O C improvement for the water saving. C O C का मतलब ये होता है साइकिल्स ऑफ कंसंट्रेशन, कि जो भी आपका पानी है उसमें सॉलिड कितने डिजॉल्व हैं, किस तरह से है, आप उसको प्रॉपरली मॉनिटर करते रहिए। यहाँ पर सी ओ सी का फुल फॉर्म मैंने लिख दिया है, cycles of concentration. Consider energy efficient F R P blade adoption, जो कि F R P blade adoption है उसको आप एफिशिएंटली अडॉप्ट करिए, ठीक है, ताकि आप एनर्जी सेविंग ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, ठीक है। Thanks for watching this video.